अगर आपने नहीं देखा है तो उपर आई डैप पर मिल जाएगा चलो शुरू करते हैं कुश्चन नमबर नाई एक्स क्यूब प्लस वाई क्यूब क्या दिया हुआ है हम लोग को दिया हुआ है वेरिफाइड मिन्स आप लोग को left hand side is equal to क्या करना है right hand side करना है तो देखो हम लोग RHS यह आपका left है यह right है तो हम लोग RHS consider करते हैं जैसे कि मैं right ही हो तो देखो x plus y और x square minus x y plus y square अब यहां पर इस x को पुरे bracket में multiply करो तो क्या हो जाएगा x cube minus x square y plus x y square ठीक है सही है न हाँ और फिर y को करो तो क्या हो जाएगा plus x square यह y को पुरे के साथ minus x y square plus y cube यह x को पुरे bracket के साथ multiply किया यह y को पुरे bracket के साथ किया तो इसका answer क्या आएगा देखो x cube plus x square minus x square y plus x square y cut cut plus x square minus cut cut तो क्या आजाएगा plus y cube means देखो right hand side भी क्या होए x y cube left hand side भी क्या होए x y cube तो LHS is equal to RHS तो ऐसे हम लोग को क्या करना है verify करना है उसका second वाला करते है तो देखो second वाले sum में भी same right hand side भी x minus y x square plus x y plus y square ठीक है multiply करो तो हो जाएगा x cube plus x square y plus x y square plus minus minus x square y minus x y square plus y cube plus x square minus cancel plus minus cancel तो बचा क्या होएगा सिर्फ x cube sorry यहाँ आएगा minus हा so copy down करो मैं इसका question number 10 आपको समझाता हूँ ओके तब 10 sum शुरू करते है तो 10 sum के अंदर क्या दिया हुआ है 10 sum के अंदर 27 y cube plus 125 z cube और बोला है factorize अब यह कैसे करोगे यार cubic के लिए a cube plus b cube ऐसी को identity नहीं है छोटी से hint question के अंदर दियुए है hint यह है use question number 9 तो आपको यह question number 9 की identity मैंने यहाँ पर लिखिये तो अगर आप compare करते हो 27 मतलब x cube 125 मतलब y cube तो आप देखो आपको यह form में सिर्ट करना होगा तो कैसे करोगे सबसे पहले इसका cube root निकालो 27 का cube root क्या होता है 27 का cube root होता है 3 y cube और plus 5 z cube ठीक है अब उसके बार x की जगापर x की जगापर क्या आ जाएगा 3 y plus y की जगापर क्या आ जाएगा 5 z हम लोग identity का use कर रहे हम लोग identity का use करके values रख रहे और यह क्या आ जाएगा यह आ जाएगा एक की मिनट बच्चो हाँ यह आ जाएगा 3 y square minus 3 y into 5 z और फिर plus आप bracket small भी लगा सकते हो plus 5 z square सो यहाँ पर आ जाएगा 3 y plus 5 z और यहाँ पर आ जाएगा 3 का square 9 y square minus 3 फाइजा 15 y z plus 5 का square 25 z square so it means आप लोग का यह answer आ गया आपने factorize कर दिया उसको तो आप लोग ने क्या किया इसका cube root निकाला cube root निकालने के बाद उसको identity में रखा और उसको solve कर गया है ना कितना simple आपको simple simple way simple simple समझाए हो तो आप उगर समझान सा दिखोगे तो आराम साब को समझ में आ जाएगा चलो second वाला करते है second वाले में क्या होगा 64 तो 64 का कितना होता है 4 n cube cube root निकालना है बच्चो minus 343 किसको होता है 7 ठीक है 7 n cube 7 x 49 49 7 z तो 343 होता है ओके next क्या होगा अब यहां पर रखते है तो यह हो जाएगा x की जगा पर 4 m है मतलब 4 m minus minus y की जगा पर 7 n है तो 7 n रखो फिर x square तो x की जगा पर 4 m square plus x y की जगा पर 4 m into y की जगा पर n कितना आजाएगा 7 n plus y square की जगा पर कितना आजाएगा 7 n whole square तो यहां पर कितना हो जाएगा यहां पर हो जाएगा 4 m minus 7 n और यहां पर हो जाएगा 4 का square 16 m square 7 forza कितना हो जाएगा 28 28 m n ठीक है और यहाँ पर सेयं सोयंजा 49N स्क्वेर कितना आ जाएगा 49N स्क्वेर So I hope आप लोग को ये वाला सम भी समझ में आगे है क्या किया क्यों बुरूट निकाला क्यों बुरूट निकालने के बाद आइडेंटिटी में रखा आइडेंटिटी में रखने के बाद कितना सिंपल था तो इतना सिंपल सम आपको दिया है लेकिन आपको ये आइडेंटिटी को निमाग में रखना पड़ेगा तो आज हमने एक नई आइडेंटिटी से किये इसको आप लोग नोट डाउन कर लेना कि शायद आप लोगो ये पूरा सम समझ में आगया होगा आप लोगो मेरा टीचिंग अच्छा लगा है टीचिंग अच्छा लगा है तो लाइक करना लाइक करने के साथ साथ कमेंट बॉक्स का यूज़ करके अपने डाउट पूछ सकते हो या तो स्क्रीन पर एक नमबर आ रहा था उस पर वाटसब पर मैसेज करके आप मुझे अपने डाउट पूछ सकते हो और अगर चैनल के लिए नए हो सस्क्राइब करो सस्क्राइब करने के साथ साथ बैल नोटिफिकेशन आउन करो आप तब नोटिफिकेशन अन करोंगे तो मेरे नए वीज़े नोटिफिकेशन आपको बलते रहेगे Thank you so much for watching it